एसिड्स एंड प्रोटीन्स के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। देखिए प्रोटीन्स uh, जो होते हैं, प्रोटीन्स किसके, किससे मिलके बने होते हैं? प्रोटीन्स जो होते हैं वो किससे मिलके बने होते हैं? प्रोटीन्स जो होते हैं अमीनो एसिड से मिलके बने होते हैं, है ना। हम लोग पढ़ते हैं proteins are the polymer of amino acids. तो एक तो बेसिक सा यही क्वेश्चन आ गया एग्जाम में, है ना। Proteins are the polymer of, है ना, amino acids are the building block of, कि अमीनो एसिड किसके बिल्डिंग ब्लॉक है, तो प्रोटीन्स के होते हैं। प्रोटीन्स किससे मिलके बने होते हैं, तो अमीनो एसिड से मिलके बने होते हैं, ठीक है। Proteins are polymer of alpha amino acid, okay. तो इसमें हम देखिए प्रोटीन्स और अमीनो एसिड दोनों के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि प्रोटीन्स बेसिकली किससे मिलके बने हुए हैं, अमीनो एसिड से मिलके बने हुए हैं, है ना। तो देखिए प्रोटीन्स के बारे में, प्रोटीन्स का क्लासिफिकेशन जब आप लोग देखेंगे, है ना, एक तो हमारा क्या होता है, सिंपल प्रोटीन्स होते हैं, है ना। देखिए क्लासिफिकेशन जब आप देखोगे प्रोटीन्स का, proteins are polymer of alpha amino acid, तो क्लासिफिकेशन में हमारा आता है, तो इसको देखिए क्लासीफाई किया गया है प्रोटीन्स को बेस्ड ऑन फिजियोलॉजिकल फंक्शन, जो बायोलॉजिकल फंक्शन है, प्रोटीन्स जो बायोलॉजिकल फंक्शन परफॉर्म करते हैं उसके अकॉर्डिंग क्लासीफाई किया गया है, जैसे स्टोरेज प्रोटीन हो गए, ट्रांसपोर्ट, मतलब उनके फंक्शंस के अकॉर्डिंग, है ना। फिर केमिकल नेचर एंड सॉल्युबिलिटी के बेस पे इन्हें क्लासीफाई किया गया है, based on chemical nature and solubility, है ना। फिर न्यूट्रिशनल क्लासिफिकेशन आता है प्रोटीन्स का, तीन टाइप से प्रोटीन्स को क्लासीफाई करेंगे based on biological functions. Biological functions के बेसिस पे हमारे कैटालिटिक प्रोटीन्स होते हैं, जैसे आपके एंजाइम्स आते हैं, है ना, स्टोरेज प्रोटीन्स होते हैं, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स होते हैं, इस टाइप से। केमिकल नेचर एंड सॉल्युबिलिटी के बेसिस पे आपके simple protein, conjugated proteins, derive proteins होते हैं और न्यूट्रिशनल क्लासिफिकेशन होता है। तो पहले देखिए based on biological function, biological function के बेसिस पे आपके प्रोटीन कौन-कौन से होते हैं। एक तो आपके कैटालिटिक प्रोटीन्स होते हैं। कैटालिटिक प्रोटीन्स जो हैं इसमें आपके एंजाइम्स आएंगे, जैसे हेक्सोकाइनेज। हेक्सोकाइनेज आप लोग पढ़ते हो, ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनता है ग्लाइकोलिसिस में, ना। एंजाइम कौन सा होता है, हेक्सोकाइनेज, है ना। तो हेक्सोकाइनेज क्या है, आपका एंजाइम है। Cytochrome oxidase, DNA polymerase, lipase, nitrogenase, ये सारे क्या है, एज अ एंजाइम आपका वर्क कर रहे हैं ना, कैटालिटिक प्रोटीन्स में आ गए। फिर आपके स्टोरेज प्रोटीन होते हैं, जैसे केजीन, फेरिटिन, ये आपके स्टोरेज जो प्रोटीन्स में आते हैं, क्योंकि आयर फेरिटिन जो आपने देखा होगा, आयरन जो स्टोर होता है फेरिटिन की फॉर्म में, है ना, जब हमने आयरन के बारे में पढ़ा था। केजीन जो होता है मिल्क प्रोटीन होती है केजीन। फिर आपका ट्रांसपोर्ट, मतलब कि ट्रांसपोर्ट होते हैं प्रोटीन की फॉर्म में, जैसे हीमोग्लोबिन हो गया, मायोग्लोबिन हो गया, है ना, लिपोप्रोटीन ये आपके ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स में आते हैं। कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स होते हैं, जैसे आपका एक्टिन और मायोसिन जो है ये कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स हैं। ओके, फिर आपके प्रोटेक्टिव प्रोटीन्स होते हैं, एंटीबॉडीज हो गए, थ्रोम्बिन हो गए, फिब्रिनोजन, ये सब हमारे प्रोटेक्टिव प्रोटीन्स में आते हैं। किसमें आते हैं? प्रोटेक्टिव प्रोटीन्स में आते हैं। फिर हमारे रेगुलेटरी प्रोटीन जैसे आपके हॉर्मोन्स होते हैं, है ना, इंसुलिन हो गया, ग्लूकागोन। आप कहेंगे इंसुलिन क्या है, इंसुलिन क्या है, तो क्या है, एक प्रोटीन है, अमीनो एसिड से मिलके बना हुआ है, 51 अमीनो एसिड होते हैं, चेन ए और चेन बी, चेन ए में 21, चेन बी, चेन बी में 30 अमीनो एसिड। तो बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। इंसुलिन क्या है, एक प्रोटीन है, अमीनो एसिड से मिलके बना हुआ है। ग्लूकागोन क्या है, ये भी रेगुलेटरी प्रोटीन्स है। स्ट्रक्चरल प्रोटीन में कोलाजन, केराटिन, केराटिन वाला पूछते हैं, केराटिन क्या है, स्ट्रक्चरल प्रोटीन है। कोलाजन फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू जो कोलाजन है ये भी स्ट्रक्चरल प्रोटीन है। इलास्टिन स्ट्रक्चरल प्रोटीन है। तो देखिए examples are the most important, तो हमसे क्वेश्चंस जो है एग्जांपल्स पे पूछा जाता है, है ना, कि भाई जैसे केराटिन किस टाइप का प्रोटीन हो गया, structural protein it is. Okay, toxins में आपके टॉक्सिक प्रोटीन जैसे स्नेक विनम या आपके टॉक्सिक जो आपके प्रोटीन्स में आते हैं। ओके, तो आपका जो है आ, ये हो गया बायोलॉजिकल फंक्शन के बेसिस पे। अब हमारा होता है based on chemical nature and solubility. Chemical nature and solubility के बेसिस पे हमारे सिंपल प्रोटीन्स होते हैं, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स होते हैं, डिराइव प्रोटीन्स होते हैं। देखिए सिंपल प्रोटीन्स जो होते हैं ये सिर्फ अमीनो एसिड से मिलके बने होते हैं, है ना, और जो आपके कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स होते हैं इनमें अमीनो एसिड के साथ में प्रोस्थेटिक ग्रुप होगा। और डिराइव प्रोटीन है वो सिंपल और कॉन्जुगेटेड प्रोटीन से डिराइव होते हैं, वो डिराइव प्रोटीन। ओके, तो सिंपल अमीनो एसिड से मिलके बने होंगे, कॉन्जुगेटेड अमीनो एसिड के साथ में प्रोस्थेटिक ग्रुप है, डिराइव जो इन दोनों से डिराइव होते हैं। ये समझ आ गया। अब इसकी एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट है, है ना। तो सिंपल में आपके जैसे हैं, सिंपल प्रोटीन में आपका albumin, globulin, glutelin, prolamin, protamine, histone से आपके सिंपल प्रोटीन्स होते हैं। ओके, तो अभी इसको आगे मैंने क्लासीफाई किया हुआ है, simple protein, conjugated protein, derive protein, सारा अभी आगे अच्छे से पढ़ लेंगे, है ना। तो ये मेरे हिसाब से आपको जो है क्लियर हो चुका है। आपके प्रोटीन्स जो है बायोलॉजिकल फंक्शन के बेसिस पे हमने देख लिए, केमिकल नेचर एंड सॉल्युबिलिटी के बेसिस पे अभी और देख लेते हैं, और न्यूट्रिशन क्लासिफिकेशन भी देख लेते हैं प्रोटीन्स का। ओके, आ, तो देखिए आपका जो है केमिकल नेचर एंड सॉल्युबिलिटी के बेसिस पे जो आपके प्रोटीन्स होते हैं इनमें हमारे सिंपल प्रोटीन्स होते हैं, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स होते हैं, या कॉम्प्लेक्स प्रोटीन्स भी कहते हैं, डिराइव प्रोटीन्स होते हैं। सिंपल जो सिर्फ अमीनो एसिड से मिलके बने होंगे, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स या कॉम्प्लेक्स प्रोटीन जिनमें अमीनो एसिड के साथ में प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है, डिराइव प्रोटीन्स जो डिराइव होते हैं सिंपल एंड कॉन्जुगेटेड से। क्लियर है ये बात। अभी सिंपल प्रोटीन्स में आपकी ग्लोबुलर और स्क्लेरो प्रोटीन्स आते हैं। ग्लोबुलर जो स्फेरिकल होते हैं और स्क्लेरो प्रोटीन्स जो फाइब्रस होते हैं। तो ग्लोबुलर में आपका albumin, globulin, glutelin, prolamin, protamine, histone है ना। तो आप कहेंगे कि भाई ग्लोबुलर प्रोटीन कौन सा है, है ना। तो एल्ब्यूमिन है, जैसे ग्लोबुलिन है, स्क्लेरोप्रोटीन में collagen, elastin, keratin, actin, myosin, है ना, ये आते हैं, ये सिंपल प्रोटीन्स हैं। ओके, फिर कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स होते हैं आपके, कॉम्प्लेक्स प्रोटीन्स होते हैं, अमीनो एसिड के साथ में क्या होगा, प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है। ओके, जैसे ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन में जो आपका प्रोस्थेटिक ग्रुप कार्बोहाइड्रेट होता है, जैसे म्यूसिन जो है आपका ग्लाइकोप्रोटीन का एग्जाम्पल है, तो ये एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट है। ये केजिन वाला इंपॉर्टेंट है, मतलब कि ये पूछा गया एग्जाम में केजिन वाला। तो फोस्फोप्रोटीन में केजिन आएगा, ग्लाइकोप्रोटीन में म्यूसिन आएगा और फॉस्फोप्रोटीन में केजिन आएगा। मेटेलोप्रोटीन में आपका साइटोक्रोम आएगा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज, सेरुलोप्लाज्मिन आ जाएगा। क्रोमोप्रोटीन्स में हीमोग्लोबिन, मायोग्लोबिन, लिपोप्रोटीन्स में H D L, L D L और V L D L, high density lipoprotein, L D L low density lipoprotein and V L D L very low density lipoprotein. ये, ये क्या लिपोप्रोटीन मतलब कि लिपिड्स भी हैं साथ में प्रोटीन्स भी हैं, है ना। आ, फिर आपके न्यूक्लियोप्रोटीन्स होते हैं जिसमें आपका आ, प्रोटीन इन क्रोमोसोम्स में और proteins in E T S electron transport chain, है ना। तो इसमें जो आपका है न्यूक्लियोप्रोटीन्स जो है इसमें आपका हो जाएगा क्रोमोसोम्स में जो प्रोटीन्स है वो न्यूक्लियोप्रोटीन्स हो जाएंगे। फ्लेवोप्रोटीन्स जो आपके प्रोटीन्स होते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में, बाकी ये एग्जाम्पल भी लिखे हुए हिस्टोन्स, प्रोटामिन, ये सब। ओके, तो आपके ये सारे अलग अलग टाइप से हैं कॉन्जुगेटेड प्रोटीन, जिनमें प्रोटीन जो अमीनो एसिड के साथ में प्रोस्थेटिक ग्रुप प्रेजेंट है। ओके, तो एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम में, जैसे पूछ लेंगे एलडीएल किसका एग्जाम्पल है, एचडीएल किसका है, है ना, आपका जो हीमोग्लोबिन किस टाइप का प्रोटीन है। ओके, और ये केजिन वाला तो मैंने आपको बताया, बहुत बार पूछा हुआ है। फिर आपके जो कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स जो है सिंपल और कंपाउंड जो कॉन्जु डिराइव प्रोटीन्स जो है, जो सिंपल और कॉन्जुगेटेड जो प्रोटीन से डिराइव होते हैं, है ना। तो प्राइमरी डेरिवेटिव और सेकेंडरी डेरिवेटिव, तो प्रोटीन्स, मेटाप्रोटीन्स, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स आते हैं इसमें। इसमें जो सेकेंडरी डेरिवेटिव में पेप्टोन्स, पेप्टाइड्स एंड प्रोटियोज आता है। ओके, तो ये हमारे हो गए आपका based on chemical nature and solubility के बेसिस पे प्रोटीन्स का क्लासिफिकेशन। एक आपका न्यूट्रिशनल क्लासिफिकेशन और बच गया। न्यूट्रिशन क्लासिफिकेशन में आपके कंप्लीट प्रोटीन आते हैं, incomplete protein and poor protein, complete, incomplete and poor proteins आते हैं। कंप्लीट प्रोटीन्स क्या होते हैं, इसमें इसेंशियल अमीनो एसिड से बने होते हैं, जो जैसे एग एल्ब्यूमिन और केजिन आ जाएगा, these are complete protein. Incomplete protein में क्या होता है, lack one essential amino acid. Okay, तो इनमें एक इसेंशियल अमीनो एसिड जो है, इनमें इसेंशियल अमीनो एसिड कम है। तो इसमें पल्सेस हो गया, जैसे पल्सेस क्या है, डेफिशिएंट होती है, इनमें मिथियोनिन में डेफिशिएंट होती है पल्सेस, है ना। तो ये आपके इनमें जो एक कोई भी एक इसेंशियल अमीनो एसिड की डेफिशिएंसी होगी, है ना, तो आपके पल्सेस हो गया जो डेफिशिएंट होते हैं मिथियोनिन में, सीरल्स में जो होती है वो डेफिशिएंट होते हैं लाइसिन में, है ना। तो ये इनकम्प्लीट प्रोटीन हो गए, complete protein, incomplete protein. Poor protein मतलब lack more than one essential amino acid, इनमें एक से ज़्यादा इसेंशियल अमीनो एसिड नहीं होगा, एबसेंट होगा, है ना, डेफिशिएंट होगा। जैसे आपका जीन हो गया, zein lack tryptophan and lysine, okay. तो ये आपका है complete, incomplete and poor protein. इसके ऊपर मैं से इतना पूछा नहीं गया, ज़्यादातर ना आपका जो है ये सिंपल प्रोटीन्स में ग्लोबुलर वगैरह जो है ये और कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स है ना वो आई हैं, जैसे केजीन, मिल्क में केजीन होता है तो ये फॉस्फो प्रोटीन का एग्जाम्पल है, ये आया है एग्जाम में, है ना। तो आपके कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स है ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ओके। तो ये हो गया हमारा प्रोटीन्स का क्लासिफिकेशन, है ना। अभी देखिए जो आपके अमीनो एसिड्स डिफरेंट डिफरेंट होते हैं उनमें डिफरेंट डिफरेंट जो आपके अमीनो एसिड होते हैं, जैसे एरोमेटिक हो गया, है ना, तो इन सब के लिए अलग अलग स्पेसिफिक टेस्ट होते हैं, है ना। तो देखिए बायरुवेट टेस्ट होता है, बायरुवेट रिएक्शन है, बायरुवेट टेस्ट कह दीजिए। तो बायरुवेट रिएक्शन है आपका दो पेप्टाइड लिंकेज के लिए होता है, है ना। देखिए पेप्टाइड लिंकेज कहाँ होगा, अमीनो एसिड के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड होता है, है ना। प्रोटीन्स अमीनो एसिड से मिलकर बने हुए हैं, अमीनो एसिड के बीच में क्या पेप्टाइड बॉन्ड है, अमीनो एसिड आपस में पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़े होकर तो प्रोटीन बना रहे हैं। तो बायरुवेट रिएक्शन दो पेप्टाइड लिंकेज के लिए होता है। Ninhydrin reaction alpha amino acids के लिए होता है। एग्जाम में ये आपके टेस्ट पूछे जाते हैं, निनहाइड्रिन टेस्ट किसके लिए है, बायरुवेट टेस्ट किसके लिए है, जैंथोप्रोटिक रिएक्शन, जैंथोप्रोटिक टेस्ट। तो जैंथोप्रोटिक रिएक्शन आपका एरोमेटिक अमीनो एसिड जैसे आपका फिनाइल एलेनिन, टायरोसिन, ट्रिप्टोफन, या आपके एरोमेटिक अमीनो एसिड्स होते हैं, तो इनके लिए जैंथोप्रोटिक रिएक्शन है। मिलन्स टेस्ट या मिलन्स रिएक्शन आपका फिनोलिक अमीनो एसिड, जिसमें फिनोलिक अमीनो एसिड जो है टायरोसिन जो होता है फिनोलिक अमीनो एसिड में आता है, तो इसके लिए आपका मिलन्स टेस्ट आएगा या मिलन्स रिएक्शन कह दीजिए। होपकिन कोले रिएक्शन है indole ring containing amino acid, तो indole ring containing amino acid याद रखना ट्रिप्टोफन आता है। ट्रिप्टोफन क्या होता है, indole ring containing amino acid होता है, है ना। तो होपकिन कोले रिएक्शन आता है आपका indole ring containing amino acid tryptophan के लिए। नाइट्रोप्रूसाइड रिएक्शन आपका sulphhydryl group containing amino acid cysteine हो गया, है ना, सिस्टीन के लिए आपका nitroprusside reaction. Sakaguchi reaction guanidino group containing amino acid आपका आर्जिनिन है उसके लिए है। फिर आपका sulphur test sulphhydryl group containing amino acid जैसे आपका सिस्टीन हो गया। Polish test imidazole ring containing amino acid आपका हिस्टिडिन, हिस्टिडिन में इमिडाजोल रिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट, अलग से क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि imidazole ring containing amino acid कौन सा है, तो हिस्टिडिन होता है। इसके लिए आपका पोलिस टेस्ट है। फोलिन कोइकाल्टिव टेस्ट आपका फिनोलिक अमीनो एसिड टायरोसिन के लिए होता है। टायरोसिन के लिए आपने मिलन्स टेस्ट भी देखा और आपका फोलिन कोइकाल्टिव टेस्ट भी आता है, ओके। तो डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप जो थे अमीनो एसिड के उनके लिए डिफरेंट डिफरेंट आपके रिएक्शन आपने पढ़ ली है ना, इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता रही हूँ इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है, देखिए अब ये न्यूट्रिशनल क्लासिफिकेशन देखिए अमीनो एसिड्स का। अमीनो एसिड को क्लासीफाई किया गया है कि आपके इसेंशियल होते हैं, नॉन इसेंशियल होते हैं और आपके सेमी इसेंशियल होते हैं। इसेंशियल देखिए इसेंशियल नाम से पता करिए इसेंशियल है ये, मतलब ना इनको ना डाइट में लेना पड़ेगा आपको। देखिए these amino acids can not be formed in the body, body में बनते नहीं है ये, so it is essential to taken, इनको डाइट में लेना होता है। Their deficiency affect growth, health and protein synthesis. तो इसेंशियल अमीनो एसिड में आप देखिए ट्रिक है, आपको पता होगी, private team hole always argue never tyres, never tyres मतलब इसमें जो है आपका टायर्स, टायरोसिन नहीं आएगा, है ना, नेवर टायर्स, इसमें टायरोसिन नहीं आएगा, ऑलवेज आर्ग्यू आर्जिनिन आएगा, है ना। तो आर्जिनिन आता है इसेंशियल में, देखिए आर्जिनिन के जैसा ही एक और है ना ए से, तो इस करके जो है इसको इस टाइप से बनाया गया है। ऑलवेज आर्ग्यू, आर्ग्यू मतलब इसमें आर्जिनिन आएगा, नेवर टायर, टायरोसिन नहीं आएगा, है ना। तो आपके जो देखिए इसमें प्राइवेट टीम होल से देख लीजिए, पी से फिनाइल एलिनिन हो जाएगा, वी से वेलाइन, टी से थ्रियोनिन और ट्रिप्टोफन, टायरोसिन नहीं आता। टी वाले आपके आ, जो है थ्रियोनिन आएगा, ट्रिप्टोफन आएगा, not tyrosine, tyrosine non essential में आएगा, है ना। फिर आइसोल्यूसिन, मिथ्योनिन, हिस्टिडीन हो गया, ए से ऑलवेज आर्ग्यू आर्जिनिन होता है, एल से लाइसिन और ल्यूसिन लाइसिन आ जाएगा ना। तो ये हमारे जो है क्या है, ये हमारे इसेंशियल अमीनो एसिड है जो बॉडी में बनते नहीं, इनको ना डाइट में लेना पड़ेगा आपको, है ना। तो ये इसेंशियल अमीनो, देखिए बहुत बार मतलब कि मैं बता नहीं सकती हूँ आपको कितने ही फार्मासिस्ट एग्जाम में आ गया कि which of the following is non essential amino acid, which of the following is essential amino acid. तो आप एक भी याद कर लोगे ना तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपका आंसर निकल आएगा। आप इसेंशियल याद कर लो, है ना। अब ये क्वेश्चन तो ऐसे आएगा कौन सा इसेंशियल है, कौन सा इसेंशियल नहीं है, कौन सा नॉन, नॉन इसेंशियल है, तो आपने एक याद कर लेना तो एलिमिनेशन मेथड से आप आंसर निकाल के आ जाओगे, है ना। फिर आपके नॉन इसेंशियल में कौन से अमीनो एसिड्स होते हैं, these are the, ये बाकी के बच्चे हुए amino acid that are formed in the body, body में बनते हैं in amount enough for adults and children, ठीक है। तो ये नॉन इसेंशियल जो बॉडी में बन जाते हैं, तो glycine, alanine, serine, cysteine, tyrosine, proline, aspartic acid, glutamic acid, है ना। क्योंकि ए से एस्पार्टिक एसिड भी होता है, एलेनिन भी होता है, तो ऑलवेज आर्ग्यू था कि आर्जिनिन जो है वो आपका इसेंशियल में जाएगा, ओके। तो ये सारे आपके नॉन इसेंशियल के एग्जांपल्स हो गए। Aspartic acid, glutamic acid, acidic amino acids होते हैं जो नॉन इसेंशियल में आते हैं, ओके। टायरोसिन हो गया, प्रोलाइन हो गया, ये सब हो गए, है ना। प्रोलाइन क्या है, एक टाइप का इम्यूनो एसिड होता है, ये भी एक बार पूछा था यहाँ, इम्यूनो एसिड होता है। क्या होता है प्रोलाइन? इम्यूनो एसिड। फिर आपके सेमी इसेंशियल अमीनो एसिड देखिए these are the formed in the body, कहते हैं बॉडी में बनते तो है but not in sufficient amount for body की रिक्वायरमेंट के जो के लिए जो सफिशिएंट अमाउंट है उसमें नहीं बनते, बनते तो है पर इतना सफिशिएंट अमाउंट में नहीं बनते, है ना, स्पेशली इन चिल्ड्रंस। तो दो अमीनो एसिड याद करने, आर्जिनिन और हिस्टिडीन। सेमी इसेंशियल में दो है, arginine and histidine, ठीक है, ये सेमी इसेंशियल है। फिर केमिकल क्लासिफिकेशन, केमिकल क्लासिफिकेशन में आपके जैसे बेसिक अमीनो एसिड हो गए, एस्पार्टिक एसिड, सॉरी ल्यूसिन, ये लाइसिन, आर्जिनिन और हिस्टिडिन। हिस्टिडिन हो गया, आर्जिनिन हो गया, लाइसिन हो गया, ये बेसिक अमीनो एसिड में आते हैं। एसिडिक अमीनो एसिड में आपका एस्पार्टिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड जो एसिडिक में नाम से पता लग रहा है। सल्फर कंटेनिंग वाला तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आया है। Methionine, cysteines are sulphur containing amino acids. Aromatic amino acids में phenyl alanine, tyrosine, tryptophan are aromatic amino acid है ना। तो ये अमीनो एसिड का केमिकल क्लासिफिकेशन हो गया। अब एक हो, एक classification according to metabolic product of amino acid है ना, उनके डिग्रेडेशन से जो मेटाबॉलिक प्रोडक्ट बनता है अमीनो एसिड के डिग्रेडेशन से, तो उसके बेसिस पे कीटोजेनिक होते हैं, ग्लूकोजेनिक होते हैं, एक मिक्स होते हैं, कीटोजेनिक एंड ग्लूकोजेनिक बोथ, है ना। तो कीटोजेनिक में क्या है, विच गिव कीटोन बॉडीज, इनका डिग्रेडेशन होगा तो कीटोन बॉडीज जो है बनती हैं, है ना। एसिटो एस्टाइल कोएंजाइम या एसिटो एस्टाइल कोएंजाइम, कीटोन बॉडीज होती है, है ना। तो कीटोजेनिक अमीनो एसिड जो कीटोन बॉडीज देंगे, जैसे lysine, leucine, only pure ketogenic amino acid में लाइसिन एंड ल्यूसिन आता है। फिर आपके मिक्स्ड जो होते हैं कीटोजेनिक और ग्लूकोजेनिक है, तो इसमें आपके बोथ कीटोन बॉडीज और ग्लूकोज देंगे, तो इसमें isoleucine, phenyl alanine, tyrosine, tryptophan आएगा। फिनाइल एलेनिन, टायरोसिन, ट्रिप्टोफन तीनों एरोमेटिक आ गए, है ना, और आइसोल्यूसिन हो रहा है। फिर ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड जो ग्लूकोज देंगे डिग्रेडेशन पे, दिस इंक्लूड रेस्ट, जो बाकी के अमीनो एसिड है ना वो इसमें आ जाएंगे। These are amino acid by catabolism yield product that enter in glycogen and glucose formation, तो ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड्स होते हैं। ओके, तो आपके कीटोजेनिक मिक्स और आपके ग्लूकोजेनिक है ना, तो ये अमीनो एसिड इनके नाम जो है जैसे वो याद होने चाहिए, है ना। तो ये हो गया हमारा अमीनो एसिड्स के बारे में। तो मेरे हिसाब से आपको प्रोटीन्स और अमीनो एसिड के बारे में सब कुछ क्लियर हो गया। अभी जो है कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं प्रैक्टिस के लिए, है ना। तो ये प्रैक्टिस MCQ है आप लोगों के। देखिए प्रोटीन्स आर पॉलीमर ऑफ, तो मैंने क्या बताया, प्रोटीन्स किससे मिलके बने होते हैं, प्रोटीन्स अमीनो एसिड से मिलके बने होते हैं। Proteins are the polymer of alpha amino acid. तो न्यूक्लिक एसिड से नहीं बनते, फैटी एसिड नहीं बनते, ग्लूकोज से नहीं बनते, प्रोटीन्स बनते हैं अमीनो एसिड से मिलके प्रोटीन्स बने होते हैं। अमीनो एसिड के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड होता है। कौन सा बॉन्ड होता है, पेप्टाइड बॉन्ड होता है, है ना। तो प्रोटीन्स किसके मिलके बने होते हैं, अमीनो एसिड से। Amino acid are the building block of the proteins. Okay, next casein of milk is an example of. देखिए मैंने आपको ना कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स बताए थे, है ना। मैंने आपको बताया था based on chemical nature, chemical nature और सोल्यूबिलिटी के बेसिस पे हमारे सिंपल प्रोटीन्स होते हैं, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स होते हैं और एक आपके डिराइव प्रोटीन्स होते हैं जो दोनों से डिराइव होते हैं। सिंपल में मैंने आपको बताया था ग्लोबुलर स्क्लेरोप्रोटीन्स, ग्लोबुलर में जैसे आपका एल्बुमिन, ग्लोबुलिन ये सब आया, है ना। कॉन्जुगेटेड में मैंने आप देखिए सिंपल प्रोटीन तो सिर्फ अमीनो एसिड से मिलकर बने थे और कॉन्जुगेटेड जो थे अमीनो एसिड के साथ में प्रोस्थेटिक ग्रुप था, है ना। तो अमीनो एसिड के साथ में क्या था, प्रोस्थेटिक ग्रुप, किसमें, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स में, है ना। तो इसमें मैंने आपको ये बताया जो ग्लाइकोप्रोटीन बताया है ना, जैसे आपका म्यूसिन था, फोस्फोप्रोटीन बताया, जैसे केजीन था, केजीन क्या है हमारा फोस्फोप्रोटीन है, प्रोटीन के साथ में फोस्फेट ग्रुप होगा, मतलब कि अमीनो एसिड्स के मिलके बने हुए हैं, साथ में प्रोस्थेटिक ग्रुप है जो फोस्फेट ग्रुप है। ओके, तो न्यूक्लियोप्रोटीन्स होते हैं आपके जो है phosphoprotein, metalloprotein, lipoprotein. Lipoprotein में आपका लिपिड प्लस प्रोटीन, जैसे हमारा एचडीएल हो गया, एलडीएल हो गया, वीएलडीएल हो गया, ये आपके लिपोप्रोटीन्स होते हैं, है ना। मेटालोप्रोटीन्स, प्रोटीन के साथ में कोई भी मेटल है, जैसे आपका साइटोक्रोम हो गया, सेरुलोप्लाज्मिन हो गया, है ना। न्यूक्लियोप्रोटीन्स बताए थे आपके, जैसे आपके प्रोटीन्स क्रोमोसोम्स में जो होते हैं वो आपके न्यूक्लियोप्रोटीन्स में आते हैं। तो ये हमारे कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कॉन्जुगेटेड या कॉम्प्लेक्स प्रोटीन, जिसमें अमीनो एसिड के साथ में क्या है, प्रोस्थेटिक ग्रुप प्रेजेंट है। ओके, तो क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है insulin is usually classified as an, तो इंसुलिन क्या है? देखिए मैंने आपको बताया था इंसुलिन क्या है। इंसुलिन क्या है, एक टाइप का प्रोटीन होता है। क्या होता है इंसुलिन? एक टाइप का प्रोटीन है। इंसुलिन जो है अमीनो एसिड से मिलकर बना होता है, है ना। इसमें टोटल 51 अमीनो एसिड होते हैं। चेन ए में 21, चेन बी में 30 अमीनो एसिड होते हैं इंसुलिन में, है ना। चेन ए में 21, चेन बी में 30 अमीनो एसिड्स होते हैं। तो insulin is usually classified as protein, amino acid, phospholipid या एंजाइम। तो इंसुलिन क्या है, एक टाइप का प्रोटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an example of aromatic amino acid. तो एरोमेटिक अमीनो एसिड में मैंने आपको तीन एग्जांपल बताए, कौन कौन से, थ्रियोनिन, एस्पैराजिन, ग्लूटामिन है, टायरोसिन। टायरोसिन है, ट्रिप्टोफन है आपका, फिनाइल एलेनिन है। ये हमारे क्या है, एरोमेटिक अमीनो एसिड के एग्जाम्पल होते हैं। ओके, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, टायरोसिन हो गया, है ना, फिनाइल एलेनिन हो गया, ट्रिप्टोफन हो गया। तो ये हमारे क्या होते हैं, एरोमेटिक अमीनो एसिड होते हैं। नेक्स्ट है by which bond amino acid are joint together. मैंने आपको बताया अमीनो एसिड के बीच में कौन सा बॉन्ड है, dipole, dipole, ionic, hydrogen, amide. देखिए पेप्टाइड बॉन्ड होता है जिसको अमाइड बॉन्ड भी कहते हैं। अमीनो एसिड के बीच में क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड होता है, जिसे क्या कहोगे, अमाइड बॉन्ड भी कहा जाता है। Next specific test for identify imidazole ring in amino acid. तो मैंने अभी आपको टेबल बताया, उसमें बताया इमिडाजोल से वाला जो amino acid, imidazole ring containing amino acid जो होता है उसके लिए कौन सा टेस्ट है, पोलिस टेस्ट है, biuret test, Millon's test, Folin's test. तो पोलिस टेस्ट होता है imidazole ring containing amino acid, जिसमें आपका हिस्टिडिन अमीनो एसिड आता है, है ना। हिस्टिडिन अमीनो एसिड के लिए आपका पोलिस टेस्ट है। हिस्टिडिन जो है imidazole ring containing amino acid में आता है हिस्टिडिन, और इसके लिए आपका पोलिस टेस्ट होता है, है ना। और एक आपने पढ़ा होगा ना हिस्टामिन, हिस्टामिन पढ़ा था, हिस्टामिन जो होता है हिस्टिडिन अमीनो एसिड के डिकार्बोक्सिलेशन से हिस्टामिन बनता है, है ना। हिस्ट्री हिस्टाम हिस्टिडिन अमीनो एसिड का जब डीकार्बोक्सिलेशन होता है तो उससे आपका जो है हिस्टामिन बनता है। ओके, तो ये भी ध्यान रखना। तो जो है imidazole ring containing amino acid का नाम बताना है, कौन सा है आपका हिस्टिडिन है। टेस्ट कौन सा है इसके लिए, पोलिस टेस्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, melanin is derive from which of the following amino acid. तो मेलानिन डिराइव होता है कौन सा अमीनो एसिड से, हिस्टिडिन से, तो हिस्टामिन बताया, टायरोसिन, वेलाइन और ट्रिप्टोफन। तो आपका टायरोसिन जो होता है इससे आपका डिराइव, मेलानिन डिराइव होता है टायरोसिन से। ओके, मेलानिन जो है कौन से अमीनो एसिड से डिराइव होता है, टायरोसिन से होता है। Next which, which among the following is not essential. Essential amino acid में नहीं आता, मतलब कि नॉन इसेंशियल में आ रहा होगा, है ना, इसेंशियल में नहीं है। तो इसेंशियल की ट्रिक आपको याद है, private team whole always argue never tires, है ना, ऑलवेज आर्ग्यू नेवर टायर्स। देखिए इसमें वेलाइन आ रहा है, कह रहे नोट इसेंशियल नहीं है। देखिए वेलाइन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है वेलाइन, लाइसिन ये ल्यूसिन लाइसिन आते हैं, ग्लाइसिन आ रहा है, इसमें जी देखो है कहीं, बिल्कुल नहीं है। ल्यूसिन तो ल्यूसिन लाइसिन तो आ ही रही हैं, है ना, तो आपका ग्लाइसिन नहीं आता। तो ग्लाइसिन जो है ये इसेंशियल में नहीं आता, नॉन इसेंशियल में होता है। ग्लाइसिन के बारे में एक और इम्पॉर्टेंट बात बता रही हूँ आपको, क्या ऑप्टिकली इनएक्टिव अमीनो एसिड होता है। क्या होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव अमीनो एसिड होता है। कहेंगे ऑप्टिकली इनएक्टिव अमीनो एसिड कौन सा है, ग्लाइसिन ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है, इसमें कोई भी कायरल कार्बन प्रेजेंट नहीं होता। ऐसा अमीनो एसिड जिसमें कोई भी कायरल कार्बन प्रेजेंट नहीं है, that is glycine, optically inactive होता है, याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है all are essential amino acid except, तो फिर से वही पूछ लिया, इसेंशियल है सारे एक को छोड़ के, तो वो ट्रिक लगाओ, private team whole always argue never tires. देखिए ल्यूसिन लाइसिन तो आते हैं लास्ट में, दोनों इसेंशियल में आ रहे हैं, फिनाइल एलेनिन स्टार्टिंग में आ गया, बचा क्या टायरोसिन, मैंने आपको बताया था ऑलवेज आर्ग्यू नेवर टायर्स, मतलब टायरोसिन नहीं आता, नेवर टायर्स है ना, तो टायरोसिन नहीं आएगा, वैसे भी नहीं आएगा और वैसे भी निकल गया, तो हमारा आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी टायरोसिन। जैसे आइडेंटिफिकेशन टेस्ट फॉर प्रोटीन, प्रोटीन के लिए आइडेंटिफिकेशन टेस्ट कौन सा है, मोलिस टेस्ट। तो कहाँ देखा था आप लोगों ने मोलिस टेस्ट जो है किसी भी सैंपल में कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट है या नहीं है, उसके लिए सबसे पहले क्या करते हैं, मोलिस टेस्ट करते हैं। Griess test, biuret test, hydrolysis test. तो प्रोटीन्स के लिए आपका बायोरेट टेस्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, है ना। तो प्रोटीन्स के लिए कौन सा टेस्ट है, बायोरेट टेस्ट। नेक्स्ट है सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड कौन सा, दो बताए थे, कौन कौन से, एक तो मिथियोनिन बताया, दूसरा क्या बताया, सिस्टीन बताया। मिथियोनिन और सिस्टीन क्या होते हैं हमारे सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड में आपके क्या आते हैं, मिथियोनिन आता है और सिस्टीन आता है। ओके।